Hello everyone, good evening, नमस्कार, जय हिंद, राधे राधे, जोहार। मैं आपका GS एजुकेटर रोहित कुमार स्वागत करता हूं wifistudy studios which is a part of Unacademy. तो आज हम लोग पढ़ने वाले हैं बच्चों static gk, जिसमें से आप कुल मिलाकर पचास सवाल देखेंगे। तो सबसे पहले ये बताइए आपकी तैयारी कैसी चल रही है, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे होंगे। और इतनी ज्यादा क्लासेज मिल रही है अब तो कहीं ना कहीं सारे सब्जेक्ट आपके कवर हो रहे होंगे, चाहे वो साइंस हो, हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, ज्योग्राफी हो, static gk हो, करंट अफेयर्स हो। क्योंकि कई सारे करंट अफेयर्स वाले बच्चे, कई सारे बच्चे ऐसे होंगे जो करंट अफेयर्स की तैयारी कर रहे होंगे, लेकिन करंट अफेयर्स कहीं मिल नहीं रहा है बच्चों को। ये बच्चे परेशान हैं सर करंट अफेयर कहाँ से करें। तो मैं आपको बताऊं कि करंट अफेयर्स के लिए कहीं नहीं जाना है, बस कहाँ आना है, शाम साढ़े पांच बजे अनअकैडमी पे। क्या मेरी आवाज आ रही है आप तक? चलो उम्मीद करते हैं मेरी आवाज बिल्कुल अच्छे तरीके से सुनाई पड़ रही होगी। देखते हैं कि क्या क्या पढ़ने वाले हैं, कौन कौन जुड़ चुके हैं हमारे साथ। सबसे पहले ये देखें, अजय, पार्थ, पूनम, आनंद, फैसल, सिवली, डेडमैन, विकास, कोमल, मंजू, स्वीटी, सुरेंद्र, रियाजुद्दीन, प्रियंका, गजानंद, साक्षी, अनु। चलिए तो देखते हैं कि क्या क्या पढ़ने वाले हैं हम लोग आज, है ना। तो आज static gk को रैपिड फायर, क्योंकि आपको भी पता है एक घंटे में पचास सवाल और उससे कुछ कुछ एक्सप्लेनेशन, ना आपके पास ज्यादा समय बचता है ना हमारे पास ज्यादा समय बचता है। तो रैपिड फायर के लिए तैयार हैं गाइस? Are you ready? तैयार हो आप लोग रैपिड फायर के लिए? तो जरा सा थंब दिखा दो सर, बिल्कुल तैयार है हम लोग रैपिड फायर के लिए। आ जाओ, देखो आनंद, एग्जाम आ जाएगा और आप यूट्यूब यूट्यूब करते रह जाओगे, समय निकल जाएगा और आप यूट्यूब और अनअकैडमी में करते रह जाओगे। पढ़ने वाले बच्चे कहीं से भी पढ़ लें, चाहे वो यूट्यूब पे मिले या स्पेशल क्लास पे मिले, फर्क नहीं पड़ता है। अब कहोगे सर ऑफलाइन पढ़ेंगे, समय चला गया। पहले हम सोचते थे कि सर मैं यहां पढ़ूं वहां पढ़ूं, अब जहां मौका मिलता है अपने आप को वहां कैश करा लो, वहां भुना लो। तो ये static gk भाई, ये कल है बारह दिसंबर, और बारह दिसंबर से कल बैच शुरू हो रहा है railway में। कौन? तो पांच हजार प्लस सवालों की जो सीरीज चल रही है वो static gk. और करंट अफेयर शुरू हो रहा है, यानी दोनों के दोनों अनअकैडमी पे। कितने बजे? तो ग्यारह बजे दोपहर और बारह बजे लगातार।
याद रखना। इसके अलावा जो स्पेशल क्लास की जो शेड्यूल है आप देख सकते हो कि ये बिल्कुल फ्री है। Chapter wise practice, all exams at eight A M daily Unacademy. और फिर यहीं पे आप five thirty five P M पे आप देख लो करंट अफेयर्स, जहां एक हजार प्लस सवालों की सीरीज चल रही है, तो आप ज्वाइन कर सकते हो, चाहे वो या ये, है ना। देखो तो हम लोगों ने दो दिन हिस्ट्री देखा, दो दिन पॉलिटी देखा, और आज ज्योग्राफी के पहले लेक्चर था, कल दूसरा लेक्चर, और संडे को टेस्ट होगा बिल्कुल जो पढ़ते हैं सो बहुत फायदा। सवाल नंबर वन आपके सामने ये रहा, where is the located security paper mill? Security paper mill का मुख्यालय कहां है? होशंगाबाद, दिल्ली, मुंबई, कोलकाता। सवाल नंबर एक, where is the located security paper mill? जल्दी क्या होगा भाई? होशंगाबाद, जो मध्य प्रदेश में है। तो सिक्योरिटी पेपर मिल की बात करें तो कहां? होशंगाबाद, मध्य प्रदेश में। अब जरा बताओ कमेंट बॉक्स में कि भारत में जो टकसाल, टकसाल समझते हो जहां पे क्वाइंस डाले जाते हैं, क्वाइंस जो मिंट है, टकसाल है, भारत में कहां है? टकसाल कहां है भारत में? जल्दी, भारत में टकसाल कहां है? भारत में टकसाल कहां है? टकसाल, टकसाल मिंट, क्या कलकत्ता? और चलिए सवाल नंबर दो, most poisonous fish in the world, दुनिया में सबसे जहरीली मछली, stone fish, lion fish, scorpion fish या अस्टागजर फिश। सवाल नंबर दो। नमस्कार सोनू जी, क्या हाल है? वेस्ट बंगाल, सालबोनी, मध्य प्रदेश में, नासिक में, नमस्कार नोएडा, बहुत बढ़िया, देवास। भाई सिक्के के टकसाल मैंने पूछा, नोट का नहीं, केवल मैंने क्वाइंस पूछे हैं, केवल मैंने क्वाइंस पूछा, केवल मैंने क्वाइंस पूछा। मुंबई में भी, कोलकाता, नोएडा। तो क्या होगा भाई? स्टोन फिश, सबसे जहरीली मछली की बात करें। स्वीटी जी का जवाब बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया। जय हिंद यादव, क्या बात है, जबरदस्त नेम। तो कहा भाई स्टोन फिश सबसे जहरीली मछली। एक सवाल और बनता है, क्या बनता है वो?
जल्दी। तो स्टोन फिश सबसे जहरीली मछली है, सबसे जहरीली मछली। कहता है एफिल टावर के निर्माण में किन तत्वों का प्रयोग किया गया है? <clears throat> लोहा, स्टील और सीमेंट, स्टील और सीमेंट, लोहा, एल्युमिनियम और सीमेंट, लोहा, तांबा और सीमेंट। जबकि एफिल टावर की बात करें ये कहां? पेरिस, फ्रांस की कैपिटल पेरिस में। जल्दी। तो एफिल टावर का निर्माण लोहा, स्टील और सीमेंट से हुआ है। किससे हुआ है? लोहा, स्टील और सीमेंट से, लोहा, स्टील और सीमेंट से। पेरिस किस नदी के किनारे कई बार पूछता है, तो इसकी लोकेशन पेरिस जो सीन नदी के किनारे। किस नदी किनारे? पेरिस सीन नदी के किनारे। किस नदी किनारे बच्चे? सीन नदी के किनारे। जल्दी। कहता है जब दल विधेयक विधेयक पारित किया गया था, जब दल बदल विधेयक पारित किया गया तब भारत के प्रधानमंत्री, याद करिए सवाल पूछा सी पी ओ में कि जब दल बदल विधेयक पारित किया गया तब राष्ट्रपति कौन थे, प्रेसिडेंट कौन थे? तो राजीव गांधी प्रधानमंत्री रहे हैं। राजीव गांधी क्योंकि उन्नीस सौ पचासी में फिफ्टी सेकेंड अमेंडमेंट एक्ट हुआ और दसवीं अनुसूची टेंथ शेड्यूल ऐड किया गया, दसवीं अनुसूची ऐड किया गया, उस समय राजीव गांधी हैं। लेकिन राष्ट्रपति कौन है जरा बताइए? मोरारजी देसाई वाले भैया स्टॉप, मोरारजी देसाई वाले भैया स्टॉप, राजीव गांधी है। अब जरा बताओ राष्ट्रपति कौन है? राष्ट्रपति, गुड इवनिंग भाई, static gk रिवीजन कर लो, जितने रिवीजन करोगे उतना फायदा आपके लिए है, जितने क्वेश्चन रिवीजन करोगे उतना फायदा आपके लिए है। नीलम संजीव रेड्डी, ज्ञानी जैल सिंह, फखरुद्दीन अली अहमद, सब राष्ट्रपति बोल दो एक एक करके। ज्ञानी जैल सिंह, ज्ञानी जैल सिंह, याद रखना कि पोस्ट ऑफिस एक्ट आया था, एक पोस्ट ऑफिस एक्ट आया था, आपको याद होगा इंदिरा गांधी के समय में, पोस्ट ऑफिस एक्ट। ये पोस्ट ऑफिस एक्ट की बात करें, post office act, post office act Giani Zail Singh के समय में, और राष्ट्रपति भी ज्ञानी जैल सिंह था। कौन था? ज्ञानी जैल सिंह, याद रखना।
खालसा पंथ की स्थापना किसने की है? खालसा वाज फॉर्म्ड, खालसा पंथ की स्थापना किसने की है? गुरु नानक, गुरु गोविंद सिंह, गुरु अर्जुन देव या गुरु तेग बहादुर। तो आपको याद होगा कि खालसा पंथ की स्थापना सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में किसने की थी? गुरु गोविंद सिंह ने। और गुरु गोविंद सिंह का मकबरा मैंने पूछा, गुरु गोविंद सिंह का मकबरा नांदेड़, नांदेड़ जो महाराष्ट्र में पड़ता है। कहां पड़ता है? महाराष्ट्र में पड़ता है। और गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थली कहां? तो पटना। गुरु गोविंद सिंह का जन्म स्थली कहां? पटना, बिहार में। और अगर गुरु नानक की बात करें तो गुरु नानक की बात करें, गुरु नानक का जन्म स्थान और मकबरा कहें दोनों के दोनों पाकिस्तान में। जन्म स्थान तलवंडी में और करतारपुर कॉरिडोर इनका मकबरा है। करतारपुर कॉरिडोर इनका मकबरा है। दोनों के दोनों कहां है बच्चे? गुरु नानक का पाकिस्तान, याद रखना। गुरु अर्जुन देव पांचवें सिख गुरु जिनको फांसी पे जहांगीर लटका दिया, और गुरु तेग बहादुर नौवें जिनको फांसी पे लटकाया औरंगजेब ने। तो ये दोनों के दोनों याद रखना, दोनों के दोनों याद रखना, ठीक है। भारत के कितने राज्य पूर्वी तट से लगी है? तीन, चार, पांच, नौ। जल्दी, कल मेरे पार्ट थर्ड के एग्जाम में आया था, ओके जल्दी। तो भारत के कितने राज्य पूर्वी तट से लगी है? अगर आप पूर्वी तट की बात करूं तो जैसे ये ये ईस्ट है और ये वेस्ट है, तो पांच राज्य इधर से और चार राज्य इधर से, टोटल नौ राज्य हैं। टोटल नौ राज्य, पांच इधर चार इधर। गुजरात, गोवा, गुजरात के बाद महाराष्ट्र, गोवा, कर्नाटक और केरल, पांच। तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, वेस्ट बंगाल। यानी ईस्ट की ओर चार, वेस्ट की ओर पांच। सबसे बड़ा गुजरात, सबसे छोटा गोवा, सबसे छोटा गोवा। तो ये समझना कि सवाल कहता है पूर्वी तट, पश्चिमी तट, पूर्वी तट, पूरा क्या पूछ रहा है, क्वेश्चन जरूर पढ़ना। दुनिया में लोहे का सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? चीन, Australia, Brazil, India. Which is the largest producer of iron in the world? तो दुनिया में लोहे का सबसे बड़ा उत्पादक की बात करें चाइना। दुनिया में एल्युमिनियम, अगर एल्युमिनियम की बात करेंगे तो एल्यूमिनियम की बात करें, एल्युमिनियम का उत्पादन भी कौन? चाइना। इसे याद रख सकते हो चाबी से, चाबी से। ये क्या कहता है चाबी, यानी नंबर वन पे चाइना है, नंबर दो पे ऑस्ट्रेलिया है, नंबर तीन पे ब्राजील है और नंबर चार पे इंडिया है। एल्युमिनियम के उत्पादन में भी चाइना, लेकिन अगर बॉक्साइट की बात करें और बॉक्साइट की बात करें तो इसके प्रोडक्शन में ऑस्ट्रेलिया है, इसके प्रोडक्शन में ऑस्ट्रेलिया है। तो समझना कि सवाल क्या कहता है, सवाल क्या कहता है, लोहा, एल्युमिनियम, यानी आप ये समझ लो कि जितने भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट हैं, जितने भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट हैं, जितने भी रेडियो एक्टिव एलिमेंट हैं, उस रेडियो एक्टिव एलिमेंट के उत्पादन में नंबर वन चाइना है। क्यों? इसीलिए चाइना आसानी से परमाणु बम, एटम बम, ये वो करके बना सकता है, बना देता है। याद रहेगा, याद रहेगा भाई, याद रहेगा कि रेडियो एक्टिव एलिमेंट के प्रोडक्शन के मामले में नंबर वन चाइना है। पर्यावरण के संदर्भ में दो फरवरी को निम्नलिखित दिनों में से कौन सा मनाया जाता है? Earth day, world ocean day, world water day या वर्ल्ड वेटलैंड डे? सवाल नंबर आठ, जल्दी जल्दी जल्दी। तो क्या होगा भाई? दो फरवरी को वर्ल्ड वेटलैंड डे, पृथ्वी दिवस की बात करें बाईस अप्रैल, वाटर डे की बात करें बाईस मार्च। अब जरा बताओ विश्व महासागर दिवस, विश्व महासागर दिवस कब मनाते हैं? जल्दी, विश्व महासागर दिवस, विश्व महासागर दिवस कब मनाते हैं? क्विक। सितंबर का महीना है क्या? सितंबर का महीना है? अगर सितंबर का महीना है तो यस करना। सितंबर का महीना है क्या? दिसंबर तो ना है। जल्दी भाई, क्या होगा? आठ जून, याद रखना आठ जून। पांच जून को पर्यावरण दिवस, आठ जून को महासागर दिवस, आठ जून को महासागर दिवस। भारत का कौन सा राज्य नेपाल से नहीं लगता है? किस राज्य की सीमा नेपाल से नहीं लगती है? बिहार, यूपी, हिमाचल प्रदेश, सिक्किम। तो किसका सीमा नहीं लगेगा भैया? हिमाचल प्रदेश की सीमा नहीं लगता है। तो किसका किसका लगेगा? यूपी, उत्तराखंड, बिहार, सिक्किम, वेस्ट बंगाल। यानी नेपाल से किसकी सीमा लगती है? उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, सिक्किम, वेस्ट बंगाल। कुल मिलाकर पांच राज्य है जो नेपाल से लगती है, पांच राज्य है जो नेपाल से लगता है। ठीक है, याद रहेगा। हिमाचल प्रदेश की सीमा किससे लगती है? तो चाइना से।
किससे लगती है ये? चाइना से। किसे यूरोप का कॉकपिट के नाम से जानते हैं? स्पेन, बेल्जियम, तुर्की, स्विट्जरलैंड। सवाल नंबर दस, जल्दी, सवाल नंबर दस। तो यूरोप का कॉकपिट किसे कहते हैं? बेल्जियम। तुर्की को यूरोप का मरीज, यूरोप का मरीज कहते हैं तुर्की को, यूरोप का मरीज। यूरोप के फुटबॉल का मैदान किसे कहा जाता है? जरा बताना कमेंट बॉक्स में। यूरोप के फुटबॉल का मैदान, यूरोप के फुटबॉल का मैदान, फुटबॉल का मैदान, यूरोप के फुटबॉल का मैदान किसे कहते हैं? क्या स्विट्जरलैंड को कहते हैं क्या? जल्दी बताओ, स्विट्जरलैंड को कहते हैं क्या? अगर लग, तो जरा थंब दिखाना सर, बिल्कुल कहते हैं। पृथ्वी के क्षेत्रफल में अफ्रीकी महाद्वीप का प्रतिशत कितना है? अट्ठाईस परसेंट, बीस परसेंट, चौबीस परसेंट या सोलह परसेंट? सवाल नंबर ग्यारह, स्विट्जरलैंड। भाई क्या होगा? बीस परसेंट। और याद रखना अफ्रीकी महाद्वीप नंबर दो पे है, नंबर वन पे Asia, Asia, Africa, North America और South America, Antarctica, Europe, Australia, ये सीक्वेंस है महाद्वीप के कॉन्टिनेंट की। अब मत बोल देना कि चाइना वाला सर एक महादेश जुड़ गया, वो चाइना का अपना महादेश है। जैसे चाइना एक अपना अलग सूरज बना रहा है ना, अपना अलग चांद बना रहा है, सूरज बना रहा है, सब अपना अलग बना रहा है, तो वैसे ही वो अपना एक अलग महादेश बना लिया। तो ये बीस परसेंट है, याद रखना। तो एशिया मध्य पूर्व सहित एशिया की बात करें तीस परसेंट और अफ्रीका की बात करें लगभग बीस परसेंट है। ये देखो एशिया कितना, एशिया तीस पॉइंट छह प्रतिशत और अफ्रीका कितना बीस पॉइंट तीन प्रतिशत, बिल्कुल याद रखना। और उत्तरी अमेरिका कितना भाई, तो सोलह दशमलव तीन प्रतिशत, दक्षिण अमेरिका कितना तो बारह परसेंट। ज्यादा आपको एशिया और अफ्रीका पूछता है, अफ्रीका और एशिया, एशिया और अफ्रीका पूछेगा, याद रखना, एशिया और अफ्रीका पूछेगा। अंटार्कटिका कितना भाई, तो आठ पॉइंट नौ, यूरोप कितना तो सिक्स पॉइंट सेवन और ऑस्ट्रेलिया कितना फाइव पॉइंट टू। यानी सबसे छोटा महादेश कॉन्टिनेंट ऑस्ट्रेलिया है, सबसे छोटा महादेश या कॉन्टिनेंट ऑस्ट्रेलिया है।
ठीक है, आगे देखो, भारत में सबसे बड़ी पुस्तकालय अन्ना शताब्दी पुस्तकालय, national library Kolkata, Delhi public library Delhi, David Sassoon library Mumbai. सवाल नंबर बारह, अपनी पृथ्वी भी बना लेगा चाइना, बिल्कुल कोई ठीक ना है चाइना के बारे में। अंध महासागर और अटलांटिक महासागर एक ही है क्या? अंध महासागर एक ही नहीं है, बिल्कुल अलग है। अटलांटिक महासागर बिल्कुल अलग है। ठीक है, नेशनल लाइब्रेरी कोलकाता सबसे बड़ी पुस्तकालय है। अच्छा जरा बताना कमेंट बॉक्स में, खुदा बख्श लाइब्रेरी कहां है? खुदा बख्श लाइब्रेरी कहां है? खुदा बख्श लाइब्रेरी कहां है? कितने लोगों को पता है? जल्दी। आहा, राधे राधे, देख रहे हो दिल बना के भेज रहा है, बिल्कुल समझ रहे हैं। बताओ खुदा बख्श लाइब्रेरी कहां, जल्दी। कौन सी नदी का उद्गम भारत के क्षेत्र में होता है और साथ ही समाप्त हो जाता है? सवाल नंबर तेरह, खुदा बख्श लाइब्रेरी, स्वीटी सिंह का जवाब पटना, रोहित का भी जवाब पटना, विकास का भी जवाब पटना, नीरज अनमोल पटना, मोहित ने भी पटना जवाब दे दिया, बहुत बढ़िया। अरे आप लोग तो भाई कहना क्या है, static gk जबरदस्त। पटना। कौन सी नदी का उद्गम भारत के क्षेत्र में होगा, भारत में मिलेगा? तो चंबल। जबकि ब्रह्मपुत्रा तिब्बत में निकलती है, बांग्लादेश जाती है। सिंधु तिब्बत में निकलेगा, कहां जाएगा? अरब सागर में। कोसी नेपाल से निकलती है। चंबल इंडिया में निकलेगा, इंडिया में ही मिल जाएगा। इंडिया में निकलेगा, इंडिया में ही मिल जाएगा, बिल्कुल याद रखना। तो सवाल को समझना कि क्या कहते हैं, ठीक है। लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा किस राज्य में स्थित है? गुजरात, असम, महाराष्ट्र, तेलंगाना। सवाल नंबर चौदह, जल्दी। क्या होगा भाई? असम बच्चे, गुवाहाटी। तो लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहां पे? असम में है, गुवाहाटी में। गुवाहाटी किस नदी के किनारे? ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे। सबसे ज्यादा इंटरनेशनल एयरपोर्ट की बात करें तो केरल, ठीक है। गुवाहाटी हवाई अड्डे को लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई के नाम से जानते हैं, ठीक है, जो गुवाहाटी में है। किस शहर को भारत का बोस्टन कहते हैं? अहमदाबाद, मदुरई, रामनाथपुरम, अमरनाथ। सवाल नंबर पंद्रह, जल्दी। किसे कहेंगे? अहमदाबाद को भारत का बोस्टन और भारत का मैनचेस्टर भी।
अगर मैं उत्तर भारत की बात करूं, नॉर्थ इंडिया का मैनचेस्टर किसे कहेंगे? कानपुर। उत्तर भारत का मैनचेस्टर किसे कहेंगे? कानपुर। भारत का पिट्सबर्ग, पिट्सबर्ग किसे कहेंगे? जमशेदपुर। जमशेदपुर किसे कहेंगे? जमशेदपुर। तो अहमदाबाद गुजरात राज्य की पूर्व राजधानी, भारत के बोस्टन के नाम से जानते हैं, जो साबरमती नदी के किनारे है, साबरमती नदी के किनारे। वेदांतंगल, वेदांतंगल पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? गुजरात, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। सवाल नंबर सोलह, वेदांतंगल पक्षी अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? जमशेदपुर स्वर्णरेखा नदी के किनारे। तो भाई ये तमिलनाडु में है। कहां है? तमिलनाडु में। उडुपी थर्मल पावर स्टेशन कहां है? बिहार, केरल, कर्नाटक, उड़ीसा। सवाल नंबर सत्रह। अच्छा, कोयम्बटूर साउथ इंडिया का है। ओके स्वीटी जी, शुक्रिया, thank you. तो उडुपी थर्मल पावर स्टेशन की बात करें, कर्नाटक। अच्छा जरा बताना, भारत का एकमात्र, अच्छा एशिया का छोड़ दो, एशिया का जोड़ दे, एशिया का एकमात्र nuclear power station, nuclear power station जो I S O प्रमाण पत्र प्राप्त है, I S O प्रमाण पत्र पॉल्यूशन के दृष्टिकोण से, पर्यावरण के दृष्टिकोण से I S O से सर्टिफाई है, यानी वो उससे पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचता है। तो एशिया का एकमात्र या कहें प्रथम, जल्दी, एशिया का प्रथम न्यूक्लियर पावर स्टेशन या एकमात्र पावर स्टेशन जो पर्यावरण के दृष्टिकोण से I S O प्रमाण पत्र प्राप्त है। पिंकी आर्या, बहुत बढ़िया, क्या बात है। केवल पिंकी जी का जवाब सही दिखा, बहुत। अंकुश का भी जवाब दिखा, ओहो क्या बात है। पिंकी, अंकुश, बहुत बढ़िया। नरौरा, नरौरा, बहुत बढ़िया। आनंद का भी जवाब दिख गया, क्या बात है, बहुत बढ़िया, thank you Naraura भाई। नरौरा जो बुलंदशहर में है, बहुत बढ़िया गाइस, कॉन्ग्रेचुलेशन, है ना, बहुत बढ़िया। अरे ऐसे बच्चे ऐसे ही तो चाहते हैं यार कि बिल्कुल दिमाग में फिट हो, जैसे सवाल निकला जवाब रिवर्ट आ गया। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य ढल्लो को सांस्कृतिक नृत्य के रूप में मनाया है? बिहार, गोवा, उड़ीसा, तमिलनाडु। सवाल नंबर अठारह, बहुत बढ़िया।
तो ढल्लो सांस्कृतिक नृत्य के रूप में मनाया गया वो गोवा है। कौन है भाई? गोवा है, याद रखना, ठीक है। यूरोप को संयुक्त राज्य अमेरिका से कौन सा महासागर अलग करता है? यूरोप को यू एस ए से कौन अलग करता है? Atlantic Ocean, Pacific Ocean, Indian Ocean, Arctic Ocean. सवाल नंबर उन्नीस, जल्दी। कौन अलग करेगा? Atlantic Ocean. कल हमने ओशियन पढ़ाया, मैप को बिल्कुल देखो, यहां पे नॉर्थ अमेरिका है और यहां पे यूरोप है, और ये इसके बीच एस की आकृति का अटलांटिक ओशियन है। तो कौन अलग करेगा? अटलांटिक ओशियन अलग करेगा। कौन अलग करेगा? अटलांटिक ओशियन अलग करेगा, बिल्कुल याद रखना। ये आर्कटिक हो जाएगा, यहां पे साउथ अमेरिका होगा, यहां पे आपका अफ्रीका होगा, यहां ऑस्ट्रेलिया हो जाएगा, यहां पैसिफिक ओशियन है, यहां इंडियन ओशियन है, यहां एशिया हो जाएगा। अरे बात समझ में, जो सबसे ज्यादा बिजी है व्यापार वाणिज्य के दृष्टिकोण से, सबसे ज्यादा व्यस्त है व्यापार वाणिज्य के दृष्टिकोण से। यहीं पे नॉर्थ अटलांटिक में बच्चे सारगासो सी है, सारगासो सी, जिसमें कोई भी कोस्टल नहीं है, कोई भी तट नहीं है, बिल्कुल याद रखना। भारत का पहला आदिवासी उद्यमिता शिखर सम्मेलन कहां आयोजित किया गया था? झारखंड, छत्तीसगढ़, एम पी, असम। जल्दी। बहुत बढ़िया गजेंद्र, बहुत बढ़िया। व्यस्त नदी, ये देखो आनंद सिंह दिल बना के भेज रहा है, लग रहा है ना पटाखा फोड़ देगा आज दिल का, और कह रहा है सबसे बिजी नदी। बताओ कि अटलांटिक महासागर उसको नदी लगेगा तो भाई महासागर किसको कहोगे? कहीं ऐसा तो नहीं कि कुआं को महासागर समझ रहे हो? बताओ, ऐसे हैं हमारे आनंद साहब। तो भारत का पहला आदिवासी उद्यमिता शिखर सम्मेलन छत्तीसगढ़, छत्तीसगढ़ याद आया, छत्तीसगढ़ याद रखना, ठीक है। पोंगल त्योहार के चौथे दिन का नाम क्या है? कनुम पोंगल, कनुम, अच्छा, सूर्य पोंगल, सूर्य पोंगल, भोगी पोंगल, मटू पोंगल। सवाल नंबर इक्कीस, जल्दी।
जल्दी जल्दी जरा बताओ क्या होगा, बताओ। सूर्य पोंगल भैया, कनुम पोंगल। तो पोंगल कहां मनाते हैं बताओ? केरल में। और ओणम, पोंगल कहां मनाते हैं? केरल। क्या जल्दी बताओ ना, पोंगल कहां मनाते हैं, बता नहीं रहे हो, क्या चाहते हो, दिल तोड़ दो मेरा। ओणम तमिलनाडु, ठीक है, क्लियर है, याद रहेगा भाई। उल्टा मत करना बिल्कुल, उल्टा मत करना बिल्कुल। देखो जो पोंगल है ये तमिलनाडु और जो ओणम है वो केरल। आई बात समझ में? उसी समय वहां पे बुल फाइट होता है, पोंगल के समय ही बुल फाइट देखने को मिलता है, बुल फाइट देखने को मिलता है। कब मिलता है? बुल फाइट, यानी जो सांड की लड़ाई बुल फाइट है ना, जल्लीकट्टू। जल्लीकट्टू कहां है? जल्लीकट्टू तमिलनाडु में देखने को मिलता है, जल्लीकट्टू तमिलनाडु में देखने को मिलता है। तो याद रखना, फिर से मैं बता दूं बच्चे, फिर से समझ लो, फिर से समझ लो। पोंगल की बात करें तमिलनाडु, तमिलनाडु, और ओणम की बात करें तो केरल, तो केरल। और यहीं पे जल्लीकट्टू देखने को मिलता है, यहीं पे जल्लीकट्टू देखने को मिलता है। क्या मिलते हैं? जल्लीकट्टू देखने को मिलता है। तो चार दिवसीय पोंगल, ये देखो पोंगल भैया, ठीक है, चार दिवसीय, चार दिन मनाया जाता है, ये बिल्कुल याद रखना। छत्तीसगढ़ के प्रथम मुख्यमंत्री कौन थे? क्यों सवाल बना कि छत्तीसगढ़ के प्रथम मुख्यमंत्री अजीत जोगी, रमन सिंह, भूपेश बघेल, इनमें से कोई नहीं। सवाल नंबर बाईस, ठीक है भाई, जल्दी देखो, छत्तीसगढ़ के प्रथम मुख्यमंत्री अजीत जोगी, जिनका हाल ही में निधन हो गया, हाल ही में निधन हो गया। साहब ये अभी हैं, भूपेश बघेल साहब अभी हैं एट प्रेजेंट, और रमन सिंह इसके पहले थे, रमन सिंह इसके पहले थे, ठीक है। तो याद रखना, क्या पूछा? प्रथम मुख्यमंत्री पूछा है। लॉर्ड कर्जन द्वारा प्रकल्पित विक्टोरिया मेमोरियल शहर की चरमोत्कर्ष वास्तुकला का प्रतिनिधित्व करता है? जयपुर, कोलकाता, मुंबई, दिल्ली। तो लॉर्ड कर्जन द्वारा परिकल्पित विक्टोरिया मेमोरियल शहर की चरमोत्कर्ष वास्तुकला का प्रतिनिधित्व करता है। क्या होगा? कोलकाता। यानी विक्टोरिया मेमोरियल कहां है भाई? कोलकाता में है। कहां है? कोलकाता में लॉर्ड कर्जन के समय देखने को मिला था। ठीक है, विक्टोरिया मेमोरियल कोलकाता में एक शानदार संगमरमर की इमारत है जो रानी विक्टोरिया को समर्पित है। भारत के वायसराय द्वारा जो जॉर्ज कर्जन द्वारा परिकल्पित किया गया, उन्नीस सौ छह और इक्कीस के बीच बनाया गया था। गोतबया राजपक्षे किस देश के वर्तमान राष्ट्रपति हैं? अब तक का सबसे आसान सवाल, अब तक का सबसे हलवा वाला सवाल, हलवा बोलते हो ना, अरे बताओ, श्रीलंका भाई भाई खेल रहा है। गोतबया राजपक्षे राष्ट्रपति, अपना भाई को प्रधानमंत्री बना दिया। अब जरा बताओ प्रधानमंत्री का नाम क्या? महिंद्रा राजपक्षे है क्या? तो है तो जरा यस लिख दो मेरे लाल। बिल्कुल सर। हुमायूं के उत्तराधिकारी का जन्म हुआ हुमायूं के निर्वासन काल में भटकती समय, तो वह उत्तराधिकारी जब चौदह वर्ष का था तब उसके पिता की मृत्यु हो गई। वो उत्तराधिकारी कौन होगा? अकबर, शाहजहां, जहांगीर, बाबर। जल्दी क्या होगा बच्चे? अकबर। तो कहां? वीरसाल के महल में, वीरसाल के महल में जन्म हुआ था इसका। ठीक है, तो जलालुद्दीन मोहम्मद अकबर, वास्तविक नाम जलालुद्दीन, बचपन का नाम जलालुद्दीन, जो चौदह वर्ष की उम्र में पंद्रह सौ छप्पन में उत्तराधिकारी बना है। हम्पी किस राज्य में स्थित है? केरल, कर्नाटक, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। सवाल नंबर छब्बीस। तो याद रखना हम्पी कर्नाटक में है। अब जरा बताओ कि यह किस रुपये के नोट पे छपी है? ऑप्शन आपके सामने दस रुपया, ऑप्शन आपके सामने पचास रुपया, ऑप्शन आपके सामने हंड्रेड रुपीज, ऑप्शन आपके सामने दो हजार रुपया। दो हजार रुपया। बताओ किस पर छपी है ये हम्पी, किस पर छपा है? जल्दी। पचास, फिफ्टी, फिफ्टी रुपीज। किस पे पचास? दस रुपये पे कोणार्क है, दस रुपये पे कोणार्क है, याद रखना। दस रुपये पे कोणार्क, सौ रुपये पे रानी का वाव, रानी का वाव। और दो हज़ार पे मंगलयान, दो हज़ार पे मंगलयान, बिल्कुल याद रखना। तो विजयनगर साम्राज्य के शासक देवराय द्वितीय के अधीन एक प्रमुख मंदिर लंकना दंडेश द्वारा बनाया गया था हम्पी में, यही बनी हुई है, बिल्कुल पचास रुपए के नोट पे याद रखना। दो हज़ार बीस में भारत के सेना प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? मनोज मुकुंद नरवाना, विपिन रावत, बीरेंद्र सिंह धनोहा, वी के सिंह। कल शाम को छह बजे यूट्यूब पे क्लास है आपकी, बिल्कुल याद रखना, रैपिड फायर, ठीक है, मैराथन, जल्दी। तो भाई मनोज मुकुंद नरवाने भारत के सेना प्रमुख के रूप में नियुक्त हुए हैं। कौन? मनोज मुकुंद नरवाने। अब जरा आपके आपका होमवर्क, होमवर्क क्या है कि इंडियन एयर फोर्स के मुखिया और इंडियन नेवी के मुखिया कौन है, जरा बताओ कमेंट बॉक्स में जल्दी। जो बताएगा पहले, सबसे पहले उसका नाम लेंगे। और बिपिन रावत साहब क्या है? C D S. Bipin Rawat साहब क्या है? सी डी एस है, याद रखना। ये क्या है? C D S. Niranjan Kumar, Karambir Singh navy, बहुत बढ़िया, करमवीर सिंह नेवी। और एयरफोर्स भदौरिया। देखो एयरफोर्स, जो एयरफोर्स के चीफ हैं R K S Bhadauria, R K S Bhadauria, और नेवी चीफ करमवीर, करमवीर, ठीक है। तो विजय दिवस पर सरकार ने जनरल बिपिन रावत के उत्तराधिकारी के रूप में मनोज मुकुंद नरवाने के रूप में नियुक्त किया है। मानक स्रोत के संदर्भ में अज्ञात स्रोत द्वारा उत्पादित प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग करते हैं? फोटोमीटर, कैलिपर्स, एमीटर या डायनामोमीटर। सवाल नंबर अट्ठाईस, जल्दी। क्या होगा भाई? फोटोमीटर। क्या होगा? तो प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए हम फोटोमीटर का यूज करते हैं। फोटोमीटर का यूज किसी भी अज्ञात स्रोत जो मुझे पता नहीं है लेकिन लाइट दिख रहा है, प्रकाश की तीव्रता आ रही है, तो हम उसे किससे मापेंगे? फोटोमीटर से मापते हैं। अस्पृश्यता की प्रथा को समाप्त करने से संबंधित कौन सा अनुच्छेद है? आर्टिकल चौदह, आर्टिकल सोलह, आर्टिकल सत्रह, आर्टिकल पंद्रह। क्या होगा? तो भैया सीधा सा सवाल पूछा कि छुआछूत हटा दें, हटा दो, किसने रोका? सत्रह से हटा देंगे। छुआछूत रहेगा तो खतरा होगा, छुआछूत रहने से देश को खतरा है, तो सत्रह को लाया, याद रहेगा, छुआछूत देश के लिए खतरा, तो बना दिया आर्टिकल सत्रह।
चौदह विधि के समक्ष समानता। सोलह लोक नियोजन के मामले में, लोक नियोजन के मामले में सबको एक समान मौका मिलेगा, केवल भारतीयों के लिए है सोलह। पंद्रह भी भारतीयों के लिए है, ये R R C S P, R R C S P यानी रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और प्लेस ऑफ बर्थ के आधार पर कोई भेदभाव नहीं करेंगे, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। वास्को डिगामा किस वर्ष कालीकट आया था? चौदह सौ बयालीस, चौदह सौ अट्ठानवे, चौदह सौ बहत्तर, चौदह सौ अट्ठानवे, अंठावन। सवाल नंबर तीस, जल्दी। यानी चौदह सौ अट्ठानवे में वास्को डिगामा कालीकट आता है, केरल, वहां के शासक है जमोरिन, जो welcome करता है। कैसे आता है? उत्मासा अंतरिप, Cape of Good Hope, Cape of Good Hope, यानी उत्मासा अंतरिप के जरिए, केप ऑफ गुड होप के जरिए, उत्मासा अंतरिप के जरिए आता है, बिल्कुल याद रखना। पंद्रह, सोलह, उन्नीस, उनतीस, तीस। बहुत बढ़िया अंकित, मैं आपकी बात को चिपका देता हूं, देखो बहुत बढ़िया। पंद्रह, सोलह, उनतीस, तीस, और क्या था बताओ जल्दी। हाँ ठीक है, ये भारतीयों के लिए बिल्कुल याद रखना। सोनू चंपारण बहुत बढ़िया। तो पुर्तगाली खोजकर्ता वास्को डिगामा मालाबार तट पर कालीकट पहुंचा और अटलांटिक महासागर के माध्यम से भारत पहुंचने वाला पहला यूरोपीय, बिल्कुल याद रखना, ठीक है। देखो वास्को डिगामा चौदह सौ सत्तानवे में पुर्तगाल के लिस्बन से रवाना होता है, केप ऑफ गुड होप का चक्कर लगाता है और भारत पहुंच जाता है, भारत पहुंच जाता है। तो याद रखना, टू बी कंटिन्यू। अब बताओ कितने सवाल आपने सही किए हैं? गजेंद्र पार्थ बहुत बढ़िया, सोनू स्वीटी जी का जवाब आ गया, गजेंद्र का भी जवाब आ गया। बताओ कितने सही किया आपने? To be continue. Bartholomew Dias ने किया, बहुत बढ़िया नीरज।
अच्छा जरा बताना वास्को डिगामा कितनी बार भारत आया है? वास्को डिगामा भारत कितनी बार आया है? वास्को डिगामा भारत कितनी बार आया है? जल्दी। वास्को डिगामा भारत कितनी बार आया? वास्को डिगामा भारत कितनी बार आया? बताओ भाई जल्दी। Kandyan dance is common dance form of which country? Kandyan dance Bharat की डांस, भूटान की, श्रीलंका की, नेपाल की। जरा बताइए सवाल नंबर इकतीस क्या होगा? तीन बार स्वीटी जी बता दिए। सर साउंड प्रॉब्लम है भैया, नहीं के प्रॉब्लम। तीन बार आया भाई, तीन बार याद रखना। एक चौदह सौ अट्ठानवे आता है, फिर चला जाता है, फिर पंद्रह सौ ईस्वी में फिर जाता, तीन बार। ठीक है, आगे देखो। तो कैंडियन डांस फॉर्म कहां की है? श्रीलंका की। कैंडियन डांस फॉर्म कहां का? श्रीलंका का। तो कैंडियन नृत्य श्रीलंका के मध्य पर्वतीय क्षेत्र के कैंडी नामक क्षेत्र के में देखने को मिलता है। विश्व बैंक समूह का प्रेसिडेंट अध्यक्ष कौन है? David Malpass, Anshula Kant, Gita Gopinath, David Lipton. सवाल नंबर बत्तीस, जल्दी। तीन बार बच्चा, तीन बार आता याद रखना, तीन बार। डेविड मालपास वर्ल्ड बैंक के अध्यक्ष, गीता गोपीनाथ ये सी ई ओ, वही है क्या? C F O, chief financial officer, ये सी ई ओ है, चीफ इकोनॉमिस्ट ऑफिसर है, याद रखना। क्या भाई? Chief economist nomist officer. Chief economist officer कौन है? गीता गोपीनाथ। कौन है भाई? गीता गोपीनाथ है, बिल्कुल याद रखना। ठीक है, ध्वनि की तीव्रता मापने की इकाई को पहचाने, not, ampere, candela, decibel. सवाल नंबर तैंतीस, जल्दी। क्या होगा? डेसिबल। क्या? और ध्वनि की तीव्रता को मापने की इकाई क्या है? Candela, luminous intensity, luminous intensity. ज्योति तीव्रता कौन होगा? कैंडेला। तो डेसिबल यानी डी बी का उपयोग ध्वनि स्तर को मापने के लिए करते हैं, बिल्कुल याद रखना। आगे देखो, गौतम बुद्ध के जन्म का प्रतीक क्या है?
गौतम बुद्ध के जन्म का प्रतीक क्या होगा? कि what symbol represents birth of the Gautam Buddha? तो प्रतीक क्या है? कमल। अब देखो याद रखना, गौतम बुद्ध का जन्म पांच सौ तिरसठ बीसी, कहां पे? लुम्बिनी। सिंबल है लोटस। बोधि वृक्ष यानी ज्ञान की प्राप्ति, ज्ञान की प्राप्ति कहां पे? तो बोध गया, बिहार। घोड़ा गृह त्याग की घटना, घर छोड़ने की घटना, तो गृह त्याग की घटना को हम क्या कहते हैं? महाभिनिष्क्रमण, ठीक है। और व्हील यानी उपदेश, व्हील यानी उपदेश, तो कहां देते हैं उपदेश ये? सारनाथ में, सारनाथ में। धम्म चक्र परिवर्तन बोलते हैं उसे, क्या बोलते हैं? धम्म चक्र परिवर्तन बोलते हैं, बिल्कुल याद रखना। और मृत्यु का बता बच्चे, तो चार सौ तिरासी बीसी में मृत्यु कुशीनारा कुशीनगर, कुशीनारा कुशीनगर। और इसके सिंबल क्या होंगे? स्तूप। मृत्यु का सिंबल स्तूपा, क्या होगा? स्तूप। तो आपके सामने सारी कहानी लिख दिया, जन्म का लोटस, घर छोड़ने की घटना, घर छोड़ने का सिंबल घोड़ा, ज्ञान की प्राप्ति बोधि ट्री, पीपल वृक्ष, और उपदेश जो दिया व्हील, और मृत्यु स्तूप चार सौ तिरासी बीसी कुशीनगर। क्लियर है? अगर समझ में आ गया तो थंब दिखा देना, बिल्कुल लाइक ठोक देना सर, बिल्कुल क्लियर है यहां तक, ठीक है। निम्नलिखित में से बेकिंग सोडा का केमिकल नेम, रासायनिक नाम क्या है? Sodium carbonate, sulphate, sodium high hydroxide, calcium hydroxide. सवाल नंबर पैंतीस, जल्दी। तो बेकिंग सोडा यानी जिसे हम खाने वाला सोडा कहते हैं, सोडियम हाइड्रोक्साइड, खाने वाला soda. Sodium bicarbonate, I U P A C नाम सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट, जिसे आमतौर पर baking soda N A C O three, N A H C O three कहते हैं। लोहित और दिबांग किसकी सहायक नदियां हैं? गंगा, यमुना, ब्रह्मपुत्र, सिंधु। बहुत आसान, क्यों? क्योंकि ये दोनों नदियों के मिलने के बाद अरुणाचल प्रदेश में इंटर करती है, वो बांग्लादेश कहलाती है, और असम से असम जाने के बाद फिर ये गिरती है बांग्लादेश में जमुना के नाम से। किसके नाम से? जमुना के नाम से। किस नाम से? जमुना के नाम से, बिल्कुल याद रखना, ठीक है।
रिवर्स रेपो दर कौन निर्धारित करता है? Who sets the reverse repo rate? Finance minister, R B I, SEBI, none of the, जिनमें से कोई नहीं। तो अब ये देखो कि रिवर्स रेपो रेट हो, रेपो रेट हो, एस एल आर हो, ये सब के सब मॉनेटरी पॉलिसी है, मॉनेटरी पॉलिसी है, यानी मौद्रिक नीति। मौद्रिक नीति ये कौन तय करेगा? ये आर बी आई तय करेगा। रेपो रेट और reverse repo rate, repo rate में कमर्शियल बैंक लोन लेगा आर बी आई से, और रिवर्स रेपो रेट में आर बी आई सेंट्रल bank किससे लेंगी? कमर्शियल बैंक से। लेकिन हमेशा याद रखना कि repo rate repo rate is greater than reverse repo rate, reverse repo rate यानी रेपो रेट हमेशा रिवर्स रेपो रेट से अधिक रहेगा, हमेशा अधिक रहेगा, बिल्कुल याद रखना। यह मॉनेटरी पॉलिसी। अगर कहता है कि भैया क्लियर है बच्चे, चलो भारत के संविधान के अनुच्छेद दो सौ अस्सी किससे संबंधित है? तो आर्टिकल दो सौ अस्सी की बात करें, वित्त आयोग, फाइनेंस कमीशन, इलेक्शन कमीशन की बात करें तीन सौ चौबीस, यू पी एस सी की बात करें तीन सौ पंद्रह, और सी वी सी की चर्चा हमारे संविधान में कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी के रूप में नहीं है। ठीक है, कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी के रूप में नहीं है, बिल्कुल याद रखना। अगर पार्ट की बात करोगे तो यह पार्ट पंद्रह में है, पार्ट पंद्रह में है, बिल्कुल याद रखना। ठीक है, तो वित्त आयोग को उन्नीस सौ इक्यावन में अनुच्छेद दो सौ अस्सी के तहत भारत के राष्ट्रपति के द्वारा निर्धारित किया गया। के सी नियोगी पहले अध्यक्ष, और पंद्रहवें अभी बात करें तो एन के सिंह हैं। कौन है? एन के सिंह। पंद्रहवें कौन है? एन के सिंह है। पंद्रहवें कौन है? एन के सिंह है, बिल्कुल याद रखना। ठीक है, भारत में किस राज्य में सबसे बड़ा वन क्षेत्र है? Tamil Nadu, Karnataka, Madhya Pradesh, Paschim Bengal. In India which state has the largest forest area? किसमें? मध्य प्रदेश में सबसे ज्यादा जंगल है। अगर परसेंटेज पूछा जाए तो जरा बताओ क्या होगा? परसेंटेज पूछा जाए तो किस राज्य में सबसे ज्यादा परसेंटेज है जंगलों का? किस राज्य में सबसे ज्यादा जंगलों का? सबसे कम पूछा जाए तो हरियाणा, सबसे कम पूछा जाए तो हरियाणा में सबसे कम है, हरियाणा में सबसे कम है, हरियाणा में सबसे कम है, याद रखना। बताओ अगर परसेंटेज पूछे तो वो कौन सा राज्य होगा? परसेंटेज पूछेगा तो मिजोरम। क्या होगा भाई? मिजोरम। परसेंटेज पूछेगा तो मिजोरम। ठीक है, साहित्य अकादमी पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस कितनी भाषाओं में दिया गया? बीस, चौबीस, बाईस, तेईस, क्या होगा?
साहित्य अकादमी पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस कितनी भाषाओं में दिया गया? तेईस भाषाओं में। कितनी भाषाओं में? तेईस भाषाओं में। कौन सी यूराल पर्वत की सबसे ऊंची चोटी है? Mount Nordonai, Mount Manali, Mount Kampenking या माउंट लोगन? सवाल नंबर इकतालीस, जल्दी। क्या होगा बच्चे? देखो, यूरोप को एशिया से कैस्पियन सागर और यूराल पहाड़ों से अलग करता है ये, और यूरोप के देश जो यूराल पर्वत है वो नॉर्वे, स्वीडन, आइसलैंड, डेनमार्क को एक साथ स्कैंडिनेविया कंट्री कहते हैं। ठीक है भाई, साउंड दिक्कत है क्या, जरा बताना, साउंड इशू है क्या? विक्टोरिया फॉल्स किसकी सीमा पर है? क्या हो गया साउंड को भाई? अभी तो क्लास ठीक चल रहा था, साउंड को क्या हो गया? नो ना, चलो नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है भाई। देखो, विक्टोरिया फॉल्स किसकी सीमा पर स्थित है? सही है, ओके चलो। जाम्बिया और जिम्बाब्वे। विक्टोरिया फॉल्स किसकी सीमा पर भाई? जाम्बिया और जिम्बाब्वे के सीमा पर लोकेट है। विक्टोरिया फॉल्स दक्षिण अफ्रीका में। एक एक सवाल और बनेगा, किस देश में? दक्षिण अफ्रीका में। तो किस नदी पर? जम्बेजी नदी पर। किस नदी पर है? जम्बेजी नदी पर, याद रखना, ठीक है। मोराइन झील निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय उद्यान में स्थित है? मोराइन झील Banff, Yellowstone, Grand Canyon, Jim Corbett. तो मोराइन नदी की झील की बात करें तो कहां? बम्प पे। कहां पे? बम्प पे, बिल्कुल याद रखना। मोराइन झील कनाडा के बानफ नेशनल पार्क में लोकेट है और येलोस्टोन नेशनल पार्क सबसे पुराना यू एस ए का सबसे बड़ा येलोस्टोन नेशनल पार्क, कई बार पूछा गया, याद रखना, ठीक है। भारत के किन राज्यों में यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल की अधिकतम संख्या है? राजस्थान, कर्नाटक, महाराष्ट्र, तमिलनाडु।
जल्दी। तो यूनेस्को की विश्व धरोहर स्थल की अधिकतम संख्या महाराष्ट्र है। क्या है भाई? महाराष्ट्र में सबसे ज्यादा यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट हैं। तो कितने? पांच हैं टोटल। कितने हैं? पांच हैं, बिल्कुल याद रखना। कितने? पांच हैं, ठीक है। साइटों में अजंता, एलोरा, एलिफेंटा, छत्रपति शिवाजी महाराज और दक्षिण मुंबई की विक्टोरियन गॉथिक और आर्ट डेक, ये पांच हैं टोटल। कितने? पांच हैं। किस राष्ट्र नीलगिरी तहर भारत के निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है? अंसी नेशनल पार्क, पंबादम सोलह राष्ट्रीय उद्यान, मठीकट्टन सोलह राष्ट्रीय उद्यान या एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान। तो नीलगिरी तहर की बात करें, एराविकुलम कहां पाया जाएगा? ये एराविकुलम राष्ट्रीय उद्यान में, ठीक है। तो नीलगिरी तहर मुकुर्ती राष्ट्रीय उद्यान में जो तमिलनाडु में स्थित है, याद रखना। कौन भारत का पहला बांध है? पहला बांध पूछा है, कलनई बांध। और अगर पूछता कि भारत सरकार ने मल्टीपर्पस यूजेज के लिए पहला बांध बनाया है, वो क्या होता? तो वो दामोदर, डी वी सी। तो ये क्यों बोलते हैं कलनई बांध? इसलिए बच्चे कि कलनई एक प्राचीन बांध है, कलनई एक प्राचीन बांध है जो भारत में तमिलनाडु राज्य में तंजावुर जिले में कावेरी नदी पर बनाया गया है और ये बहते पानी पर बनाया गया, बिल्कुल याद रखना, बहते पानी पे। दुनिया में चौथा सबसे पुराना जल डायवर्जन बांध जो अभी भी उपयोग में है। तो किसने बनाया था? चोल वंश के राजा कारिकलन द्वारा बनाया गया था। और सोचो अभी भी प्रेजेंट है, ये अभी भी प्रेजेंट है, लेकिन भारत सरकार के लिहाज से देखें, अगर सवाल रहेगा कि इंडियन गवर्नमेंट का भारत सरकार के द्वारा बनाया गया सबसे पुराना, तब आप डी वी सी कहोगे। क्या कहोगे? डी वी सी कहोगे, जो उन्नीस सौ अड़तालीस में देखने को मिलता है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार साहित्य क्षेत्र से संबंधित नहीं है? बुकर पुरस्कार, मूर्ति देवी पुरस्कार, प्रित्जर पुरस्कार या बिहारी पुरस्कार? जल्दी जल्दी, क्या होगा भाई? संजू कुमार जी, जितने सारे बच्चे देख रहे हैं सबके वॉइस सही है, केवल आपका छोड़ के। तो बुकर, मूर्ति देवी, बिहारी सब साहित्य से है। प्रित्जर किससे है? तो प्रित्जर आर्किटेक्चर से है, आर्किटेक्चर से संबंधित है, जिसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्यासी में किया गया, ठीक है।
जिसे वास्तुकला का नोबेल पुरस्कार कहते हैं? तो सवाल जब बनेगा, जैसे गणित का नोबेल किसे कहते हैं? एबेल को। गणित का नोबेल एबेल को कहते हैं। वैसे ही वास्तुकला का नोबेल किसे कहेंगे? प्रित्जर पुरस्कार को कहेंगे। ठीक है, इंडिया गेट की ऊंचाई कितनी है? जल्दी, इंडिया गेट की ऊंचाई कितनी है? पचास मीटर, छत्तीस मीटर, बयालीस मीटर या चौसठ मीटर? तो इंडिया गेट की ऊंचाई की बात करें बयालीस मीटर। कितने मीटर? बयालीस मीटर, बिल्कुल याद रखना। इंडिया गेट की आधारशिला उन्नीस सौ इक्कीस में रखी गई। किसने रखा? ड्यूक ऑफ कनॉट ने और एडविन लुटियन ने डिजाइन दिया था। बयालीस मीटर ऊंचा है। कितना? बयालीस मीटर ऊंचा है, बिल्कुल याद रखना। ठीक है, गेटवे ऑफ इंडिया के वास्तुकार कौन थे? जहां इंडिया गेट दिल्ली में, वहीं गेटवे ऑफ इंडिया मुंबई में, वहीं ये मुंबई में। तो Le Corbusier, George Wittet, Edwin Lutyens, Adrian Smith. सवाल नंबर उनचास क्या होगा भाई? George Wittet. Gateway of India के वास्तुकार कौन थे? जॉर्ज विटेट थे, बिल्कुल याद रखना। तो यह किंग जॉर्ज पंचम और क्वीन मैरी जब उन्नीस सौ ग्यारह में आना था, उसी समय उद्घाटन के लिए इसका नींव रखा गया था, बिल्कुल याद रखना। फ्रांस ने कितनी बार फीफा वर्ल्ड कप जीता है? यह पचासवां सवाल। तीन बार। कितने बार जीता है? तीन बार। सबसे ज्यादा बार ब्राजील, पांच बार। पहली बार उन्नीस सौ अट्ठानवे उनके घर में, और दो हज़ार अठारह में, एक मिनट बच्चे, ओहो, दो बार, ठीक है, दो बार। कब हराया? तो उन्नीस सौ अट्ठानवे में और दूसरी बार दो हज़ार अठारह में, यानी दो बार जीता है। कितने बार जीता है? दो बार। सबसे ज्यादा बार ब्राजील, सबसे ज्यादा बार ब्राजील, ठीक है, पांच बार, ब्राजील पांच बार, ब्राजील पांच बार, ठीक है। तो बच्चे ये था आज का सेशन, उम्मीद करते हैं सेशन मजा आया होगा। अभी पांच पैंतीस पे अनअकैडमी पे आपकी क्लास है करंट अफेयर, हो सकता है आपके लिए रिवीजन हो, जुड़ोगे तो बहुत फायदा होगा, ठीक है। इसके अलावा static gk ये कल से बैच शुरू हो रहा है बारह तारीख से सुबह, ठीक है बच्चे, और जिसमें करंट अफेयर्स भी इंक्लूड है, तो दोनों फायदा हो जाएंगे, static gk भी और करंट अफेयर्स भी, ठीक है बच्चे। ज्वाइन करने का तरीका आपको पता ही है कि अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करना, उसे ओपन करना और अपना मोबाइल नंबर डालना। लेकिन जो गोल सेलेक्ट करोगे वहां railway एग्जाम जरूर सेलेक्ट करना, तभी जाकर आप ले पाओगे। रेफरल कोड क्या यूज करोगे? B A B A one zero, ठीक है। इसके बाद एस एस सी के भी हिस्ट्री, एस एस सी में हिस्ट्री नया बैच शुरू हो रहा है बच्चे, अब ये भी ज्वाइन कर सकते हो हमारे साथ रेफरल कोड लगाकर बाबा टेन। अगर सेशन अच्छा लगा होगा तो लाइक करके जाना, ठीक है। मिलते हैं फिर से नए सेशन।